Hello दोस्तों, कैसे हो आप सब? मेरा नाम है संजय और आप देख रहे हैं TECH GYAN4YOU। और आज के इस वीडियो में मैं jio के gigafiber broadband के बारे में बताने जा रहा हूँ। ये Airtel Xtreme के comparision में कितना अच्छा है, इसको लगवाने का कॉस्ट कितना पड़ा है और इसकी स्पीड कैसी है, ये सारा कुछ मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और हाँ दोस्तों, अगर आपको ये मेरा इन्फॉर्मेशन अच्छा लगे तो लाइक करना ना भूलें। तो चलिए देखते हैं ये पूरा वीडियो। दोस्तों, मैं jio gigafiber लगवाने से पहले बहुत कंफ्यूज था कि मैं jio fiber या Airtel Xtreme में से कौन सा ब्रॉडबैंड लगवाऊं। ये दोनों कंपनी मेरे एरिया में अवेलेबल हो गई थी और काफ़ी तेज़ी से लोग कनेक्शन लगवा भी रहे थे। दोस्तों, मैंने अपनी ज़रूरत को देखते हुए jio gigafiber कनेक्शन लगवाया, जो कि काफ़ी कम कीमत पर आपको अनलिमिटेड internet का मजा देती है। दोस्तों, jio fiber लगाना काफ़ी आसान है। jio fiber अगर आपके एरिया में अवेलेबल है और आप लगवाना चाहते हैं तो सिंपल है, आप माई jio ऐप में जाकर आप कनेक्शन के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं। दोस्तों, jio fiber के लोग आपके घर आएंगे और आपका कनेक्शन लगा देंगे। दोस्तों, ध्यान रहे कि आपके घर और jio fiber के नज़दीकी पोल के बीच का डिस्टेंस 80 मीटर होना चाहिए। अगर ये डिस्टेंस 80 मीटर के बीच के है, फ्री ऑफ कॉस्ट आपका काम हो जाएगा। और jio fiber के लोग काफ़ी ट्रेंड होते हैं, आपका काम एक घंटे के अंदर हो जाएगा और इसके लिए वो कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं करेंगे। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं हमें बॉक्स में क्या-क्या मिलता है। दोस्तों, इस बॉक्स में हमें jio का dual band router मिलेगा, एक ईथरनेट केबल मिलेगा, jio fiber को समझने के लिए ये डॉक्यूमेंट मिलेगा, लैंडलाइन फोन से कनेक्ट करने के लिए लैंडलाइन वायर मिलेगा, एक पावर अडेप्टर मिलेगा। तो दोस्तों, ये सब था इस बॉक्स में। चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ कि इसके लिए आपको क्या पे करना पड़ेगा। दोस्तों, अगर आपको सिर्फ internet कनेक्शन लेना है तो इसके लिए आपको पंद्रह सौ रुपये पे करने पड़ेंगे, जो कि रिफंडेबल होंगे। अगर आप ये कनेक्शन हटवाते हैं, आपको अच्छा नहीं लगता है तो आपको ये पंद्रह सौ रुपये वापस मिल जाएंगे। अगर आप internet के साथ साथ डीटीएच का भी उपयोग करना चाहते हैं तो पंद्रह सौ रुपये के साथ एक हज़ार रुपये और लगेंगे और पच्चीस सौ रुपये में आपको सेटअप बॉक्स मिल जाएगा। दोस्तों, मुझे सिर्फ internet की जरूरत थी, सो मैंने पंद्रह सौ रुपये पेड किया। दोस्तों, ये पेमेंट ऑनलाइन होता है और एक प्रूफ के तौर पर आधार कार्ड अपने पास तैयार रखें। दोस्तों, सब कुछ हो जाने के बाद और राउटर को ऑन करने के बाद आपका internet शुरू हो जाएगा। अभी कंपनी एक महीने का फ्री ट्रायल ऑफर कर रही है, वो भी डेढ़ सौ एमबीपीएस के साथ और वो भी अनलिमिटेड internet के साथ। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूं कि इस ट्रायल पीरियड में मुझे कैसा स्पीड मिला है। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि ट्रायल पीरियड में मुझे डेढ़ सौ एमबीपीएस में से एक सौ तैंतालीस एमबीपीएस की डाउनलोड स्पीड मिल रही है, one forty seven point eight seven की अपलोड स्पीड मिल रही है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। दोस्तों, अगर एक्चुअल में इसकी स्पीड की बात करूं तो एक्चुअल स्पीड में आठ से डिवाइड करते हैं, यानी कि वन फोर्टी थ्री में अगर हम आठ से डिवाइड करते हैं तो एटीन के अप्रॉक्स जो है इसकी स्पीड मिलती है और एटीन के अप्रॉक्स ही इसकी अपलोड स्पीड भी मिलती है। दोस्तों, इस स्पीड में आप 4K content बड़ी ही आसानी से चला सकते हैं, आपको कोई समस्या नहीं होगी। दोस्तों, एक महीने के बाद जब आपका ट्रायल पीरियड खत्म हो जाएगा तो आप अपने जरूरत के हिसाब से रिचार्ज करें। आप इनके plans को माई jio ऐप में जाकर देख सकते हैं। सबसे कम वाला प्लान है तीन सौ निन्यानवे रुपए का। इसमें आपको तीस एमबीपीएस की डाउनलोड प्लस अपलोड स्पीड मिलेगी, साथ ही तीस दिन की वैलिडिटी होगी और इसमें आपको कोई भी ओटीटी प्लेटफॉर्म्स फ्री में नहीं मिलेंगे। साथ ही आपको जीएसटी एटीन परसेंट अलग से देने पड़ेंगे। दोस्तों, इसके बाद जो अगला प्लान है वो है छह सौ निन्यानवे रुपए का। इसमें आपको सौ एमबीपीएस की डाउनलोड प्लस अपलोड स्पीड मिलेगी, साथ ही इसकी वैलिडिटी तीस दिन की होगी और इसमें भी आपको कोई ओ टी ऐप्स फ्री में नहीं मिलेंगे। इसके बाद है दोस्तों नौ सौ निन्यानवे रुपये का प्लान। इसमें आपको डेढ़ सौ एमबीपीएस की स्पीड मिलेगी, डाउनलोड प्लस अपलोड। साथ ही इसकी वैलिडिटी भी तीस दिन की होगी। इसमें आपको नेटफ्लिक्स, अमेजन प्राइम वगैरह के ओ टी ऐप्स मिल जाएंगे। इसके बाद जो प्लान आप देख सकते हैं चौदह सौ निन्यानवे रुपये, चौबीस सौ निन्यानवे रुपये, तीन हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये और सबसे अधिक वाला प्लान है आठ हजार चार सौ निन्यानवे रुपये का। आठ हजार चार सौ निन्यानवे वाले प्लान में आपको एक जी बी पी एस की स्पीड मिलती है। तो चलिए दोस्तों, अब मैं इसका बेस प्लान यानी कि तीन सौ निन्यानवे रुपये से रिचार्ज करता हूं और यहाँ आप देख सकते हैं जीएसटी इंक्लूड है। ट्रांजैक्शन प्रोसेस कंप्लीट हो जाने पर आपको ये माई jio ऐप में दिखने लगेगा। दोस्तों, jio fiber में लैंडलाइन के थ्रू आप कहीं भी बात कर सकते हैं या आपको एक लैंडलाइन नंबर मिलेगा जिसको आप अपने स्मार्टफोन से यूज कर सकते हैं। इसके लिए आपके स्मार्टफोन को jio fiber के वाईफाई के रेंज में होना होगा। इसके थ्रू आप कहीं भी बिल्कुल फ्री में बात कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब मैं तीन सौ निन्यानवे रुपए के प्लान के इसकी स्पीड कैसी है वो मैं बताता हूँ। दोस्तों, यहाँ आप इसकी डाउनलोड स्पीड और अपलोड स्पीड को देख सकते हैं। दोस्तों, इसके वाईफाई रेंज की बात करें तो इसकी वाईफाई रेंज काफ़ी अच्छी है। 30 फीट के दायरे में आप कहीं भी हो, छत पे हो, नीचे हो, 30 फीट के रेंज में आपको बड़ी आसानी से अच्छी स्पीड मिल जाएगी। jio fiber की एक बात और अच्छी लगी कि दोस्तों, इसमें आपको jio की तरफ से जो राउटर दिया गया है वो डुअल बैंड है, यानी कि जो भी डुअल बैंड सपोर्टेड डिवाइस है उसमें आपको ये सुविधा मिल जाएगी। दोस्तों, अगर इसके स्पीड की बात करें तो इसकी स्पीड काफ़ी अच्छी है। आप 4K content बड़ी आसानी से चला सकते हैं। दो से तीन डिवाइस में बड़ी आसानी से आप 4K content full HD video बड़ी आसानी से चला सकते हैं। इसमें आपको किसी भी प्रकार की समस्या नहीं होगी। आपका internet यूज करने का एक्सपीरियंस दुगना हो जाएगा। तो दोस्तों, फाइनल वर्डिक्ट की बात करूं तो jio fiber लेने की अगर आप सोच रहे हैं तो बिल्कुल भी संकोच न करें। jio fiber आपको कम कीमत पर अच्छा स्पीड दे रही है और अनलिमिटेड internet का मजा देती है। साथ ही इसमें बहुत सारे बेनिफिट आपको मिल जाएंगे। तो दोस्तों, I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद।